अश्रफ की गाड़ी हुई खराब लखनव से बड़ी खबर बता दे आपको पुलिस कर्मियों ने बस को दिया धक्का लखनव से बड़ी खबर अश्रफ की गाड़ी हुई खराब बरेली जेल से प्रियागराज जाते हुए राय बरेली पहुचा अश्रफ बड़ी खबर बता रहे आपको लखनाओ से भारी सुरक्षा विवस्था के बीच ले जाया जा रहा प्रयागराज सुरक्षा विवस्था के रखे गए हैं पुक्ता इंतिजाम लखनाओ से बड़ी खबर बता दे आपको अश्रफ को ले जाया जा रहा था प्रयागराज कोट अश्रफ की गाड़ी होई खराब लखनाओ से बड़ी खबर प्रयागराज कोट ले जाते वक्त अश्रफ की गाड़ी हुई खराब पुलिस कर्मियों ने बस को दिया धका कोविट रोग थाम पर मुख्यमंत्री योगिया दितनाथ ने की बैठक लखनाउ से बड़ी खबर बता दे आपको कोविट के बढ़ते केसिस को लेकर बैठक में डिप्टी सीम वस्वास विभाग के अधिकारी रहे मौझूद सीम योगी ने प्रदेश में कोविट स्थिति की समिक्षा की नियंतरण उपचार व्यवस्थाओं को लेकर दिये निर्देश CM योगी ने की बैठक COVID को लेकर COVID रोग ठाम पर मुख्यमंत्री योगी अतितनाथ ने की बैठक लखनाउ से बड़ी ख़बर बता दे आपको 15 से 29 अप्रैल तक कही ट्रेन निरस्ट की गई लखनाउ से बड़ी खबर बता दे आपको गोरकपूर केंच स्टेशन पर ट्रैक नवीनी करन का काम जारी गोरकपूर छप्रा विशेश गाड़ी उन्तिस अप्रेल तक निरस्त गोरकपूर गोंडा विशेश गाड़ी उन्तिस अप्रेल तक की गई निरस्त चपरा कचहरी गोंती नगर एक्सप्रेस भी की गई निरस्त वारण सी सिटी गोरगपूर एक्सप्रेस भी निरस्त पटाका फैक्टरी में हुआ धमाका लखनाउ से बड़ी खबर बता दे आपको पटाका फैक्टरी में हुआ बड़ा धमाका पटाका बनाने वाली चार लोग हुए गंभी रूप से घायल थाने से कुछ दूरी पर पटाका फैक्टरी में हुआ विस्पोर्ट लखना उसे बड़ी ख़वर बता देवा औब को मौके पर पहुँची पुलिस ते फैक्टरी को किया सी घाई लोगों मेडिकल कॉलेज में किया गया रेफर लखना उसे बड़ी ख़वर बता देवा, आपको पटाका फैक्टरी में लगी आग बिना मानक के चल रही थी पटाका फैक्टरी से साफ कर रहते हैं उसे घर्षण की वज़ा से इसमें हीट जिलने डूई जिसकी वैसे आग लगी है आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार